जय माता की सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब जो है सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, यही कामना दिल से करती हूँ। और माँ जगत जननी की कृपा ऐसे ही आपके ऊपर, आपके परिवार पर बनी रहे, यही मेरी कामना माँ जगत जननी माँ अम्बे माँ दुर्गा से है कि माता सभी के सुख दुख, सबके दुखों को जो है हर ले और सुखों का भंडार उनके आगे रखें, यही कामना माता रानी से करती हूँ। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको भी मां दुर्गा के या मां काली के बार-बार जो है दर्शन, बार-बार जो है स्वप्न आ रहे हैं और माता रानी के स्वप्न में आने के क्या संकेत हो सकते हैं, क्या आपको संकेत मिल रहे हैं, क्या हो सकता है आपकी ज़िंदगी में बदलाव, तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और Maa ke इस प्यारे चैनल को ज़रूर Subscribe करें और बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में पहुंच जाए। और मैं आपको बताने वाली हूँ माता रानी की कृपा। माता रानी की जब कृपा होने लग जाती है और माता रानी बार-बार स्वप्न में आने लग जाती है तो कहीं ना कहीं आपके ऊपर जो है माँ की दया की दृष्टि आने वाली है और माता रानी आपके ऊपर कृपा करने वाली हैं। पर अलग-अलग सिम्टम भी मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको किन-किन कपड़ों में माता रानी दिखती हैं तो आपको क्या-क्या बदल, क्या-क्या चीज़ों के संकेत हो सकते हैं। तो आज मैं, जैसे कि हम सब कहते हैं कि माँ तो है अपने भक्तों के साथ अंग संग रहती है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है। माँ अपने भक्तों के साथ हमेशा रहती है। अगर हम माँ की जो है पूजा सच्चे दिल से और सच्चे भाव से करते हैं, माँ को मनाते हैं, माँ को हर जगह पे अपने साथ अब सबसे आगे सर्वप्रथम मानते हैं, जगत की माता, और जब हमारी साथ चलने लग जाती है उनकी कृपा, तो फिर अपने आप ही हमारी माँ हमारा अपने आप ही साथ देने लग जाती हैं। माता अगर आपको बार-बार सपने में दिखाई दे रही है, माँ काली अगर आपको सपने में दिखाई दे रही है और माता का बिल्कुल जैसे जो काया है माता की, जो स्वरूप है माता का, वो आपको काले रंग का दिखाई दे रहा है, प्रचंड रूप में माता रानी दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं अगर आपको लगता है कि माता जो है बिल्कुल विकराल रूप में आपको दिखाई दे रही हैं, तो कहीं ना कहीं माता रानी संकेत दे रही हैं कि आपके अज्ञात शत्रु आपके ऊपर कोई ना कोई वार करने वाले हैं, कोई ना कोई ऐसा संकेत आपको मिलने वाला है जिससे जो है आपको अलर्ट हो जाना चाहिए, अवेयर हो जाना चाहिए। दूसरा होता है कि अगर आपको माता रानी बिल्कुल सौम्य रूप में दिखाई दे रही हैं, आशीर्वाद देते हुए दिखाई दे रही हैं, सिर पे हाथ फेरते हुए दिखाई दे रही हैं, लाड प्यार करते हुए दिखाई दे रही हैं, या कोई प्रसाद आपको देते हुए दिखाई दे रही हैं, आपको किसी कोई चीज़ जो है वस्तु आपको देते हुए दिखाई दे रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि माता रानी की कृपा आपके ऊपर हो रही है और माता रानी आपकी पूजा से प्रसन्न हो रही हैं।
दूसरा होता है कि अगर आपको माता रानी के जो वस्त्र हैं, जो अगर माता रानी आपको दिखाई दे रही है पीताम्बरी वस्त्रों में, जैसे कि माँ काली हैं, माँ माँ काली की काया जो है आपको जो स्वरूप है माता का वो आपको काले रंग का ही दिखाई दे रहा है, जीभ बाहर को निकली हुई जैसे माता की होती है वो रूप आपको दिखाई दे रहा है और पीले रंग के वस्त्र माता ने पहने हुए हैं, तो आपको संकेत दे रही है माता रानी कि आपको जो है माता को गुरु धारणा कर लेनी चाहिए। गुरु आपको माता रानी को मना लेना चाहिए, गुरु जो है आपको माँ काली को मना के चलना चाहिए, ये आपको संकेत दे रही है माता रानी। अगर आपको माँ काली पीले रंग के वस्त्रों में या माँ दुर्गा पीले रंग के वस्त्रों में दे दिखाई दे रही हैं तो आपको गुरु धारणा जरूर कर लेनी चाहिए। और होता है अगर आपको माता रानी लाल रंग की साड़ी में, लाल रंग के वस्त्रों में दिखाई दे रही हैं और बिल्कुल सौम्य रूप में दिखाई दे रही हैं, तो समझिए कि आपके ऊपर माता रानी की कृपा होने वाली है और माता रानी आपके साथ आपकी पूजा से प्रसन्न हो रही हैं, आपके साथ जो है हर तरह की कृपा करने के लिए आपको आशीर्वाद देने वाली हैं। अगर आपको लगता है कि माता रानी जो है आपके साथ नहीं है, आपकी पूजा जो है आप बहुत करते हो और आपको बार-बार जो है पूजा करते समय आंखों से आंसू आते हैं, आंखें जो है आपकी माँ के प्रति जो है मनमोहक हो जाती है, आपका मन जो है व्याकुल हो जाता है, मन में भाव ऐसे होते हैं कि बस माता की मूर्ति को, माता की प्रतिमा को ही देखते रहें और जो है इमोशनली आप माता के साथ अटैच हो जाते हो और जब पता ही नहीं चलता है कि आप कहाँ बैठे हो या मंदिर में जैसे आप मतलब कोई भजन या कोई कीर्तन या कोई मंत्र का जाप करते हो, फिर उस समय आपको शुद्ध ही नहीं रहती है कि आपके शरीर में क्या हो रहा है और आपको क्यों आंसू आ रहे हैं, क्यों इस तरह के बदलाव हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं माता की कृपा आपके ऊपर हो रही है और माता की कृपा के संकेत आपको मिल रहे हैं। माता की कृपा के संकेतों को महसूस किया जा सकता है। हम जैसे कि हवा को हम महसूस करते हैं, देखा देखा नहीं जाता है, इसी तरह से माँ की कृपा को हम महसूस कर सकते हैं अपने शरीर पे। जब हमारे शरीर पे एक मतलब ऐसा महसूस होता है कि हमारा शरीर हमारे साथ ही नहीं है, बिल्कुल फूल जैसा हल्का महसूस हो रहा है, तो माँ की कृपा आपके ऊपर हो रही है और पूजा करने में आपका पूरा दिलो जान से आप पूजा कर रहे हो, मन बहुत लगता है पूजा करने में, मन ऐसा करता है कि दो दो तीन तीन घंटे आप बैठे रहो पूजा ध्यान में, तो आपके ऊपर माता रानी की कृपा हो रही है। ऐसे ही माता की पूजा करते रहें, माता का नाम लेते रहें, माता रानी की असीम कृपा के पात्र बनते रहिए। तो मैंने ये कुछ संकेत आपको बताए जिससे जो है आपको पता चल जाए कि अगर आपके ऊपर भी माता रानी की कृपा हो रही है तो आपको क्या-क्या संकेत हो सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी जरूर Subscribe करें। चलिए, जय माता की।